हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं raj yadav और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है smart CG update YouTube channel पर। दोस्तों, इस वीडियो में शिक्षक भर्ती के बारे में बात करेंगे। जैसे कि आप सबको पता होगा, कल के डेट पर मैंने आपको अपडेट दिया था, दो पीडीएफ मैंने आपको दिखाए थे जिसमें लोक शिक्षण संचालनालय ने उस पत्र को जारी किया था और सरगुजा और बस्तर संभाग से जो है जानकारी मांगी थी सहायक शिक्षक और शिक्षक के रिक्त पदों की। ठीक है, तो उससे बहुत सारे सवाल खड़े हो रहे हैं। आप लोगों के बहुत सारे कमेंट के रूप में सवाल आए हुए हैं कि क्या सिर्फ सरगुजा और बस्तर में ही भर्ती होगी। सरगुजा और बस्तर संभाग की चूँकि जो है रिक्त पदों की जानकारी मंगाई गई है। इसके अलावा अगर मान लीजिए कि सरगुजा और बस्तर से ही वैकेंसी आती है तो क्या वहाँ के सिर्फ सरगुजा और बस्तर वाले ही वहाँ पात्र होंगे उस वैकेंसी के लिए? और क्या जो बीस हज़ार रिक्त पदों की जानकारी दी गई है तो क्या बीस हज़ार पदों पर वहाँ पर भर्तियाँ होंगी? इसके अलावा चूँकि व्याख्याता की वहाँ पर खाली रिक्त पदों की जानकारी नहीं मंगाई गई है तो व्याख्याता की भर्ती होगी या फिर नहीं? बहुत सारे सवाल हैं। पूरे सवालों के जवाब के लिए बने रहिएगा वीडियो पर। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो 2019 में जितने भी शिक्षक भर्ती में जितने भी एग्ज़ाम हुए थे, लगभग सात सात आठ एग्ज़ाम हुए थे, तो सभी एग्ज़ाम को मिला करके अलग अलग विषयों से संबंधित अलग अलग जो है पीडीएफ रेडी किया गया है। जैसे कि सीडीपी के जितने भी एग्ज़ाम हुए थे उसमें सीडीपी के सारे प्रश्नों को मिलाकर के एक पीडीएफ में रेडी किया गया है। साथ ही हिंदी के सारे प्रश्नों को एक पीडीएफ में, मैथमेटिक्स के सारे प्रश्नों को एक पीडीएफ में, इस तरह से सभी विषयों के अलग अलग पीडीएफ तैयार किए गए हैं, जिससे आपको तैयारी करने में आसानी होगी। तो अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप लोग पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए बहुत ही छोटा सा चार्ज आपको देना पड़ेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसके लिए अगर इंक्वायरी करना है तो यहाँ पर आपको व्हाट्सअप नंबर दिया गया है नीचे, और यहाँ पर से आप इंक्वायरी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते होंगे, ये जो पत्र मैंने आपको पीडीएफ के रूप में कल दिखाया था, जिसमें सरगुजा और बस्तर से रिक्त पदों की जो जानकारी मंगाई गई थी उसको आरक्षण के अनुसार वर्गवार जो है उस जानकारी को पुनः मंगाई गई है, क्योंकि वहाँ पर यह बताया गया है कि वैकेंसी निकालनी है। ठीक है, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते होंगे कि ये जो है उपरोक्त रिक्त पदों पर भर्ती हेतु विज्ञापन जारी करना है। इस वजह से जो है आरक्षण, लागू आरक्षण के हिसाब से फिर से वर्ग प्रवर्गवार जो है इस भर्ती के लिए आंकड़े मंगाए गए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शिक्षक और सहायक शिक्षक दोनों के लिए यहाँ पर जो है डाटा मंगाया गया है। तो इससे आप ये समझ सकते हैं कि यहाँ पर शिक्षक और सहायक शिक्षक दोनों के डाटा मंगाए गए हैं, दोनों के जो है वैकेंसी तो आने तय है, लेकिन यहाँ पर दोस्तों व्याख्याता के लिए कोई किसी प्रकार का जो है डाटा नहीं मंगाया गया है, या फिर यूँ कहें कि इस तरह की कोई फाइल या डॉक्यूमेंट सामने नहीं आई है। तो यहाँ पर ये निश्चित तौर पर नहीं कहा जा सकता कि व्याख्याता की भर्ती नहीं आएगी या फिर आएगी, ये भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि 15 अगस्त के दिन जो है मुख्य सचिव जो आलोक शुक्ला जी हैं उनके द्वारा ये बताया गया था कि व्याख्याता की भर्ती फ़िलहाल नहीं आएगी, व्याख्याता की भर्ती बाद में आएगी। लेकिन फिर एक खबर ये सामने आई थी कि चूँकि जो बैकलॉग पद जो जा रहे हैं, जो जो 2019 की जो भर्तियों में जो रिक्त पद जो बच गए हैं, ठीक है, उनको जोड़ करके भी इस वैकेंसी में शामिल करने की बात कही जा रही थी। तो ये निश्चित तौर पर बिल्कुल भी नहीं कहा जा सकता कि व्याख्याता की भर्ती नहीं आएगी। ये आगे देखने वाली बात होगी कि क्या व्याख्याता के पदों को उनमें शामिल किया जाता है या फिर नहीं किया जाता। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो दोनों पीडीएफ में कुल मिलाकर के बीस हज़ार पदों, रिक्त पदों की जानकारी दी गई है। तो एक सवाल ये भी आ रहा था कि क्या बीस हज़ार पदों पर भर्तियाँ होंगी? तो देखिए पूरे बीस हज़ार पदों पर बिल्कुल भी भर्तियाँ नहीं होंगी, जैसे कि मुख्यमंत्री जी ने ऐलान किया हुआ था कि दस हज़ार भर्तियाँ आएंगी और उनमें हो सकता है कि कुछ पद जो है पिछले कुछ पद हैं वो जुड़ करके आएँ, तो दस बारह, दस से बारह हज़ार पदों पर भर्तियाँ होने की संभावना है, पूरे बीस हज़ार पदों पर बिल्कुल नहीं होगी। अब ये देखने वाली बात होगी कि दस हज़ार से कितने, सिर्फ दस हज़ार पदों पर ही भर्तियाँ होंगी या उससे कुछ ज़्यादा पदों पर होंगी, लेकिन दस हज़ार पदों के आसपास ही यहाँ पर भर्तियाँ होंगी, ये तय है। इसके अलावा आप देखेंगे कि ये जो रिक्त पदों की जानकारी है वो सिर्फ सरगुजा संभाग और बस्तर संभाग से मंगाए गए हैं, ठीक है। तो एक सवाल ये था कि क्या सरगुजा और बस्तर संभाग में ही केवल भर्ती होगी? तो देखिए ऐलान में ये कहा गया था कि मुख्य रूप से सरगुजा और बस्तर संभाग में भर्तियां होंगी, क्योंकि वहीं पर ज़्यादा पदों पर रिक्तियां हैं, ज़्यादा पद वहीं पर रिक्त हैं। तो मुख्य रूप से कहने का ये मतलब है कि जो ज़्यादातर पद हैं वो सरगुजा और बस्तर से ही होंगे। हो सकता है कि अलग संभागों, दूसरे संभागों से भी जानकारियाँ मंगाई गई हों और उन संभागों के लिए भी रिक्त पद के लिए वैकेंसी आ सकती है, लेकिन आप देखेंगे कि मुख्य तौर पर सरगुजा और बस्तर संभाग के लिए ही भर्तियां आएंगी, क्योंकि सबसे ज़्यादा वहीं पर रिक्त पद हैं। और ये कहा गया था कि इस जो दस हज़ार भर्ती होगी उसके बाद वहाँ पर बहुत सारे जो पद हैं और वो भर जाएंगे और शिक्षा का स्तर वहाँ पर सुधरेगा सरगुजा और बस्तर के लिए। तो मुख्य रूप से भर्तियाँ सरगुजा बस्तर संभाग में ही आनी है। और उसके अलावा उससे जुड़ा हुआ एक सवाल ये भी था कि अगर सरगुजा और बस्तर संभाग में भर्तियाँ आएंगी तो क्या सिर्फ वहीं के कैंडिडेट वहाँ के जो है संभागीय स्तर पर जो स्थानीय कैंडिडेट हैं वहीं केवल इसके लिए पात्र होंगे, ये एक सवाल था। तो देखिए स्थानीय भर्ती की जो प्रक्रिया है वो पिछले बार ही उसको जो है खारिज कर दिया गया था, तो स्थानीय भर्ती बिल्कुल नहीं होगी। कहने का ये मतलब है कि अगर भर्तियां सिर्फ सरगुजा और बस्तर संभाग में भी ही आती है तो उसके बावजूद भी पूरे ऑल छत्तीसगढ़ के लेवल पर वहाँ पर भर्ती होगी। जो छत्तीसगढ़ के सारे जो कैंडिडेट हैं वो जो है पूरे राज्य स्तर पर वहाँ पर भर्तियाँ होंगी, ठीक है। तो सारे जो कैंडिडेट हैं छत्तीसगढ़ के अलग अलग ज़िलों के अलग अलग संभाग के सभी अभ्यर्थी जो है उसके लिए पात्र होंगे, इसके लिए आप लोग निश्चिंत रह सकते हैं। तो आई होप आपके सारे सवालों के जवाब मिल गए होंगे। अगर अभी भी कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक और शेयर अपने सभी दोस्तों तक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।